Hello friends, welcome to HSSC Adda. HSSC Adda YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो प्यारे साथियों, आपके लिए जो हरियाणा पुलिस के फॉर्म निकले हुए हैं, एडवर्टाइजमेंट नंबर चार दो हज़ार बीस, उस फॉर्म में आपसे No Job का सर्टिफिकेट जो मांगा गया है, और जब आप वहाँ पर वहाँ पर बोला गया है कि आपको सेल्फ डिक्लेरेशन करना है, लेकिन जब आप वहाँ पर फॉर्म को अपलोड करते हो, उसको इमेज को अपलोड करने के लिए वहाँ पर जाते हो, जहाँ पर डॉक्यूमेंट आपके अपलोड मांगे गए हैं, तो वहाँ पर affidavit attested by executive magistrate in prescribed format, तो ये बात वहाँ पर आपसे पूछी गई है। अब इसके बारे में मुझे क्या-क्या इन्फॉर्मेशन आपके लिए मिली है, एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ पहले। तो यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन दी गई है, ये एक पूरा ऑफिशियल लेटर है जो डिपार्टमेंट्स को अलॉट किया गया है, जहाँ पर आप ये अपना डॉक्यूमेंट जो ये इस तरह से एफिडेविट यहाँ पर बनाया जाता है, तो उसकी पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा। उससे पहले आप सभी से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हमारा यूट्यूब चैनल HSSC Adda, जो पहले Maths by Pardeep Sir के नाम से होता था, और साथ ही HSSC Adda का अपना जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको जरूर ज्वाइन करें। HSSC Adda के वहाँ पर आप डाउट्स ग्रुप में भी जुड़ सकते हो और सारी Pdf आपको वहीं पर प्रोवाइड करवाई जाती है। अब ये तो हो गई इतनी बात। अब आगे हम बढ़ते हैं, तो मैं आपको कुछ बातें दिखाना चाहूँगा। तो ये नोटिफिकेशन जो है आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ, ये the chief secretary to government of Haryana उसकी तरफ से आया है, और ये किस किस को दिया गया है आप देख सकते हो यहाँ पर, administrative secretaries of government of Haryana, all departments, commissioner Ambala, Hisar, Gurgaon, Rohtak divisions. ये जो नोटिफिकेशन है प्यारे बच्चों, ये डेट जो है इसकी चंडीगढ़ से 26 मार्च 2014 की डेट है। तो हालांकि ये नोटिफिकेशन पुराना है, लेकिन आज भी जो अपने गवर्नमेंट के कार्यालय हैं, सरकारी जो दफ्तर है, वहाँ पर यही एफिडेविट सॉरी यही नोटिफिकेशन काम कर रहा है। ये मुझे आज बिल्कुल वहीं से लाइव मिला है। तो मैं यहाँ से आप एक बात और बताना चाहूँगा, इसमें आपको मैनेजिंग किस किस को यह भेजा गया है, administrations of all boards corporations, ठीक है, all deputy commissioners of Haryana state and Punjab and Haryana high court के रजिस्ट्रार, इन सभी को, and registrars of universities of the state of Haryana, इन सभी को ये भेजा गया है। और इसका जो यहाँ पर आप देख सकते हो, जो यहाँ पर सब्जेक्ट में डाला गया है, regarding review the existing requirement of attested copies of और affidavit in various application form in a phased manner and make provision for self certification of document. तो यहाँ पर बड़ी बात कही गई है, सेल्फ सर्टिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स। आगे मैं इसके बारे में कुछ और बातें बताऊंगा।
तो सीधा क्लियर हो जाएगा आपको। I am directed to invite you your attention to the department letter number dash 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 on the subject noted above vide which it was decided that no government department departments or organizations would henceforth require the applicants to file affidavit for delivery of services except in those cases where affidavit is required by law or under the statutory uh, rules. In uh, other cases a self declaration would be accepted. तो ये क्या कह रहा है प्यारे बच्चों, जहां पर भी गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट में किसी भी एफिडेविट की या कोई भी रिक्वायरमेंट है तो वहां पर आपको किसी भी कैंडिडेट से henceforth require the applicants to file affidavit for delivery of sir, मतलब decided that no government department और ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि उसने कहा कि भाई कोई भी गवर्नमेंट की, की ऑर्गेनाइजेशन या कोई भी डिपार्टमेंट हमसे एफिडेविट नहीं मांगेगा। अगर वहाँ पर एफिडेविट की रिक्वायरमेंट है तो self declaration is more than enough रहेगी, लेकिन बाय the law और अंडर the statutory rules, यानी कि अगर उसके लिए कोई स्पेशल कानून या कोई स्पेशल रूल जो बनाया गया है तो वहाँ पर वो क्या होगा, हमें वहाँ पर बनवा कर प्रोवाइड करवाना पड़ेगा। अब आगे इसमें एक और बात कही गई है, इसमें कैंडिडेट अपने नॉलेज के according correct the best of his knowledge believe that nothing has been concealed therein in case any concealment और मिसरिप्रेजेंटेशन, यानी कि अगर कोई गलती गड़बड़ी वहाँ पर की गई, किसी ने कोई झूठ चीज़ वहाँ पर लिखी है, तो उसके लिए कैंडिडेट के अगेंस्ट लीगल एक्शन लिया जाएगा और ये जो है उसके ऊपर इंडियन पिनल कोड की जो धाराएं हैं ये लागू की जाएंगी। मतलब साफ साफ है कि यहाँ पर जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसके अंदर तो इन सब चीज़ों की कोई डिमांड नहीं की गई है। यहाँ पर सिर्फ यही कहा गया है कि आपको सेल्फ डिक्लेरेशन ही मोर देन इनफ रहेगा। लेकिन अभी हरियाणा पुलिस का जो फॉर्म आप फिल कर रहे हो वहाँ पर आपके साथ क्या हो रहा है प्यारे बच्चों, तो वहाँ पर आपको साफ साफ एक ही चीज़ नज़र आती है, affidavit attested by executive magistrate in prescribed format. ठीक है, तो आपको वहाँ पर ये आपको प्रोवाइड करवाना ही पड़ेगा मैजिस्ट्रेट से। अब बात आती है कि हमें ये किस तरह से बनवाना पड़ेगा। तो ये यहाँ पर पूरा बाकी का नोटिफिकेशन है, मैं इसको धीरे धीरे से थोड़ा थोड़ा सा इसको मैं स्किप कर रहा हूँ, आप इसको आराम से पढ़ सकते हो वीडियो को स्टॉप करके। ठीक है प्यारे बच्चों, तो अब यहाँ पर एफिडेविट की ज़रूरत इसलिए पड़ रही है, हालांकि ऐसा कोई रूल नहीं है, कोई लॉ नहीं है कि इस तरह से एफिडेविट बनवाया जाए और आपको प्रोवाइड करवाना ही पड़ेगा। लेकिन एक बार मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लाइन और दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर भी क्या दिया हुआ है, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क, ये हमारे पास 2.4 पारा इसका। तो इसके अंदर affidavit attested by executive magistrate in prescribed format regard point refer annexure E one to be uploaded applicants application form and brought at the time of scrutiny. तो यहाँ पर अपलोडेड जो किया जाएगा ना वो एग्जीक्यूटिव मैजिस्ट्रेट से ही आपका होना चाहिए। यहाँ पर जो ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन था ना HSSC 4 2020, ये लाइन उसके अंदर लिखी हुई है, आप वहाँ से इसको पढ़ सकते हो 2.4 के अंदर।
तो यहाँ से बात सिर्फ क्लियर यही होती है कि प्यारे बच्चों आपको है ना, अगर ये फॉर्म फिलअप करना है और No Job वाले पाँच नंबर आपको फाइव मार्क्स आपको अगर चाहिए तो आपको ये एफिडेविट बनवाना ही पड़ेगा और बनवा कर ही अपलोड करना है। जिन्होंने नहीं किया है, जिन्होंने मिस्टेक कर दिया है, तो प्यारे बच्चों आपसे रिक्वेस्ट है कि जितना हो सकता है मैं आपके लिए करने की कोशिश कर रहा हूँ, आप ये दोबारा से बनवाओ और इसको अपलोड करो। बिना इसके डायरेक्ट अपलोड करोगे तो हो सकता है कि आपको पाँच नंबर काट लिए जाएँ। हालांकि इसके बारे में कोई गारंटीड नहीं है, कहीं पर भी ऐसा नहीं लिखा गया है और ना ही HSSC के जो ऑफिशियल्स हैं वो इसके ऊपर अपनी कोई प्रतिक्रिया दे रहे हैं। मेन बात यहाँ पर है। तो ये यहाँ पर ये बनवाया गया है, ये आप देख सकते हो किस तरह से ये एफिडेविट बना हुआ है। ये सीधा सीधा जो अपना उसका एनेक्सचर ई वन का जो फॉर्मेट है उस फॉर्मेट को यहाँ पर फिलअप कर दिया गया है सारा का सारा। और ये इसके अंदर क्या क्या हुआ है प्यारे बच्चों, सबसे पहले इसके ऊपर जो है आपके नंबरदार की तरफ से आपके सिग्नेचर करवाए जाते हैं, जो आपका नंबरदार होता है। एक यहाँ पर आपकी जो इस नोटरी से इसको अटेस्टेड करवाया जाता है। ये दस रुपये की टिकट इसके ऊपर लगती है, तो ठीक है, दस रुपये की ये टिकट है। उसके बाद इसके ऊपर आपके नंबरदार के सिग्नेचर होंगे। ये आज मैंने बिल्कुल क्लोज जाके देखा है कि किस किस तरह से क्या क्या प्रोसेस है इसका, सारा वहाँ पर जाकर मैंने देखा है। और दूसरी बात, उसके बाद जैसे ही नंबरदार के सिग्नेचर हो जाते हैं तो आपको वहाँ पर एक फ़ोटो आपकी होती है, वहाँ से आपका ये एफिडेविट जो है ये रजिस्टर किया जाता है, ठीक है। इसकी एंट्री होती है वहाँ पर, जो ऑफिस जहाँ पर भी आपकी तहसील है या आपका कहीं पर भी सचिवालय है तो वहाँ पर आपका ये काम होता है। तो वो आपको अपने आप बता देंगे कि भाई कौन सी जगह पर ये काम हो रहा है, जहाँ से आपकी नकलबंदी जमाबंदी निकलती है ज़मीन की, वहाँ पर ये काम हो रहा है। तो ये फ़ोटो वहाँ पर वो आपका फ़ोटो लेंगे और फ़ोटो को इसके ऊपर प्रिंट करके आपकी एंट्री वहाँ पर रजिस्टर में कर देंगे और आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। और जैसे ही आपका ये कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पर आपका जो है ये आपकी अटेस्टेड हो जाएगा, attested as executive magistrate Samalkha, और फिर यहाँ पर नायब तहसीलदार के आपके सिग्नेचर हो जाएंगे। तो ये आपका जो फॉर्म है ये कंप्लीट हो जाएगा। आप फिर इसके बाद एलिजिबल हो जाओगे इसको कहीं पर भी एज ए एफिडेविट। यहाँ पर आपको सब कुछ आपने डिटेल मेंशन किया है, category number, advertisement number, date of advertisement, हर चीज़ आपने यहाँ पर मेंशन की हुई है प्यारे बच्चों। तो ये इशू ये नहीं है कि आपको ये बनवाना क्यों पड़ रहा है, जबकि डिपार्टमेंट ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अंदर कहा है कि इसकी कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, लेकिन at the time of scrutiny आपके पास ये होना चाहिए। तो प्यारे बच्चों मेरी आपसे सलाह यही है कि आप इस डॉक्यूमेंट को जो है अपना बनवा कर तैयार करवा लें और इसी को अपलोड करें। आप डायरेक्टली मत अपना सेल्फ डिक्लेरेशन ना अपलोड करें, आप इसी को अपलोड करें। तो क्योंकि आपको होगा क्या प्यारे बच्चों, इससे फ़ायदा आपको ये रहेगा कि आपके जो पाँच मार्क हैं वो आपके कन्फर्म हो जाएंगे एफिडेविट देने के बाद, कि कोई कल क्या पता कि क्या ऑब्जेक्शन हो जाए आपके खिलाफ और आपके अपने जो पाँच मार्क हैं वो आपके हाथ से जाते रहें।
जबकि यहाँ पर मुझे सबसे बड़ी बात जो नज़र आई, सबसे बड़ी जो यहाँ पर एक इश्यू नज़र आया मुझे, मैंने जो अपनी आंखों से वहाँ पर देखा, तो ये जो सर्टिफिकेट है No Job का, कुछ लोग वो लोग भी अपना बनवा रहे हैं नीचे ही नीचे और वो इस चीज़ को ओपन नहीं कर रहे हैं। मैंने खुद देखा, मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, लेकिन मैंने खुद से देखा है ये चीज़ कि वहाँ पर वो लोग भी बनवा रहे हैं जिनके घर में या तो उनका फादर गवर्नमेंट जॉब पे है, उनकी मदर, उनके या किसी का ब्रदर, किसी का भाई गवर्नमेंट जॉब पे है, तो वो भी बनवा रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं हमारी जो डिपार्टमेंट है, जो ऑफिशियल हैं, जहाँ जहाँ से हम ये बनवा रहे हैं, ये कहीं ना कहीं उनका एक फेलियर है कि वो इस तरह से उनको क्यों अलाउ कर रहे हैं। अगर वो इसको अलाउ कर रहे हैं जिनके पास, जिनके घर में फैमिली में जॉब है, अगर वो उनका बन रहा है, तो इससे लॉस किसको हो रहा है प्यारे बच्चों? इससे लॉस उन बच्चों को हो रहा है जिनको इसकी इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। तो प्यारे बच्चों, मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा आप लोगों से कि आपको मैंने पूरा प्रोसेस बता दिया है ये कैसे कैसे बनेगा, और इसके अंदर आपका जो खर्च आएगा प्यारे बच्चों वो आएगा मैक्सिमम पचास रुपये का खर्च आपका आएगा। और टाइम का मैं कह नहीं सकता, आप एक दिन में भी काम हो सकता है आपका और कभी-कभी दो दिन में भी काम हो सकता है। ये डिपार्ट-, डिपार्टमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि वो आपको कितना जल्दी ये काम करके देते हैं। और इस फोटो वाले काम के अंदर आपका टाइम लगता है, ये, ये वाला जो काम है ये इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर भी फ़ोटो आपका किस टाइम होता है, अगर आपका फ़ोटो हो जाता है फिर नायब तहसीलदार के सिग्नेचर हो जाते हैं तो आपका काम कंप्लीट हो जाता है। तो ये इसके फर्दर प्रोसेस हैं, अपना सर्टिफिकेट बनवाएं प्यारे बच्चों। लेकिन जो मैं यहाँ पर कहना चाह रहा हूँ, ये उन बच्चों के साथ भी तो एक धोखा हो रहा है ना, जो बच्चे जी फर्जी तरीके से इनको बनवा रहे हैं और धड़ल्ले से ये बनाए जा रहे हैं फर्जी तरीके से, तो इसके अंदर किसी भी तरह की कोई सख्ताई नहीं हुई है। तो आप सभी से यही रिक्वेस्ट है प्यारे बच्चों, वीडियो को जितना ज़्यादा हो सकता है शेयर कीजिएगा ताकि ये इन्फॉर्मेशन सभी तक पहुंच जाए, ऑफिशियल्स तक भी पहुंच जाए, ताकि वो उसको अच्छे से वेरीफाई करे पहले कि हाँ इसके घर में कोई जॉब है या नहीं है, किसी का भाई जॉब में है या नहीं है, या फिर किसी का पेरेंट्स जॉब में है या नहीं है। अगर किसी की सिस्टर जॉब में है तो उसका बनेगा, उसको कोई इशू नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर किसी का भाई है, किसी का फादर है, पेरेंट है, तो उनका नहीं बनेगा, तो उनके लिए ये देखने वाली बात है। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना है सभी बच्चों ने। चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही अपना जो टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ पर ज़रूर ज्वाइन करें प्यारे बच्चों। धन्यवाद।